एक बहुत बड़ी खबर आ रही है यहाँ पर BCCI की तरफ से। BCCI ने अब डिसाइड कर लिया है कि अब वो अपना पांचवा selector सेलेक्ट करने के लिए तैयार है। BCCI के पहले ही चार selectors तय हो चुके थे। अब जो chetan sharma की जाने के बाद जगह खाली हुई थी, वो पांचवें selector की जगह अब भरने के लिए तैयार है BCCI. BCCI ने इस selectors के लिए आवेदन निकाल दिया है यहाँ पर और डिसाइड किया है कि नॉर्थ जोन से selector सेलेक्ट होगा। तो नॉर्थ जोन में देखा जाएगा कि अब कौन-कौन अप्लाई करता है इस selector के रोल के लिए। लेकिन इन सब के बीच में सबसे बड़ा नाम जो उठ रहा है selector के लिए वो है यहाँ पर virender sehwag का। जी हाँ दोस्तों, virender sehwag का सबसे बड़ा नाम उठ रहा है selector के तौर पे। ऐसा माना जा रहा है कि अगर virender sehwag selector बनते हैं तो वो चीफ selector बनेंगे, एक तरीके से पक्का है उनका बनना, कंफर्म्ड है कि वो चीफ selector ही बनेंगे, उनके अलावा कोई चीफ selector नहीं बनेगा। लेकिन दिक्कत यहाँ पर सिर्फ एक आ रही है virender sehwag के सिलेक्शन पे या virender sehwag के अप्लाई करने पे, वो ये है कि जो selectors की कमाई है, जो इनकम है, वो BCCI की तरफ से बहुत कम है और चीफ selector की भी ज़्यादा इनकम नहीं है, कुछ एक सवा करोड़ की इनकम है वहीं पर। लेकिन अगर बात करें वहीं पर virender sehwag की नॉर्मल इनकम की, तो virender sehwag सालाना ब्रांड एंडोर्समेंट, कमेंट्री करके 20-25 करोड़ आराम से कमा लेते हैं। तो वो यहाँ पर अप्लाई करने से थोड़ा सा हिचकिचाएंगे इतनी कम सैलरी पे जो सालाना एक सवा करोड़ ही मिल रही है। तो अगर virender sehwag जैसा बड़ा प्लेयर अगर BCCI को चाहिए अपने अंदर, तो उसे ज़रूरत पड़ेगी कि वो अपनी सैलरी जो है चीफ selector की वो थोड़ी बड़ी करे, ताकि अच्छे selectors चुन पाए, बड़े खिलाड़ियों का सिलेक्शन हो पाए selectors के तौर पे, जैसे virender sehwag या आशीष नेहरा का सिलेक्शन हो पाए, या यहाँ पर सुनील गावस्कर या एम एस धोनी की बात कर ले उनका सिलेक्शन हो पाए, जो अप्लाई करना चाहते हैं लेकिन हिचकिचाते इसलिए हैं क्योंकि जो इनकम है वो बहुत ज़्यादा कम है। अगर इतनी ही कम इनकम BCCI रखती है तो फिर आपको वही पुराने प्लेयर्स जिन्होंने ज़्यादा नहीं खेला है, ज़्यादा इंटरनेशनल cricket को वो नहीं जानते, उन्हीं लोगों का सिलेक्शन आपको करना पड़ेगा। हालांकि वो सिलेक्शन आप सही मान सकते हैं, लेकिन उतना ज़्यादा फायदेमंद आपको नहीं होगा जितना virender sehwag या और कोई बड़ा प्लेयर होगा। तो हो सकता है कि BCCI थोड़ा सा यहां पर नरमी बरते और थोड़ी सी सैलरी बढ़ाए, थोड़ी सी अपनी जेब ढीली करे, ताकि यहाँ पर वो virender sehwag जैसा कोई बड़ा प्लेयर selector या चीफ selector के तौर पे चुन सके। virender sehwag अगर आते हैं तो इंडिया टीम को बहुत फायदा होगा। कमेंट्स में बताएं दोस्तों कि आपको क्या लगता है, क्या BCCI इस मामले में अपनी जेब ढीली करेगी या आपके हिसाब से कौन हो सकता है वो पांचवा selector इंडिया टीम के लिए। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखते रहे Toofan Sports, खेलो तूफान से।